नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा की ज्योति all classes पर। तो आज की क्लास में हम NCERT से ही कुछ क्वेश्चन देखेंगे ताकि आपको पता चल सके कि आपको कितना कुछ याद है। प्रैक्टिस भी तो ज़रूरी है एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन उन चैप्टर से लिए गए हैं जो हमने अच्छे से पढ़ लिए हैं, डिटेल से इनको पढ़ा है, तो उम्मीद है आपको सभी प्रश्न आते ही होंगे। तो सबसे पहला जो प्रश्न है वो हरिवंश राय बच्चन जी से हैं। तो आपको बताना है कि इनमें से उनका काव्य संग्रह कौन सा नहीं है जो कि एक आत्मकथा है, ठीक है। तो आंसर लगा के देखिए। अगर हम निशा निमंत्रण की बात करें तो ये काव्य संग्रह है, मिलन यामिनी भी काव्य संग्रह है, आरती और अंगारे भी काव्य संग्रह है। अगर क्या भूलूं क्या याद करूं की बात करें तो ये आत्मकथा है, ध्यान रखना है। आत्मकथा के चार खंड से हैं ये। तो ये आत्मकथा के चार खंड, चारों के चारों खंड आपको याद रखने हैं, कौन कौन से हैं। ये है नीड़ का निर्माण, फिर ठीक है ध्यान से सुनना है, बसेरे से दूर, दश द्वार से सोपान तक, और क्या भूलूं क्या याद करूं, ठीक है। ये चारों के चारों आत्मकथा के खंड हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा हमारा क्या भूलूं क्या याद करूं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बच्चन जी ने जीवन को किसके समान समझा है? तो हमने जब जीवन परिचय पढ़ा था तो वहाँ देखा था कि जो हरिवंश राय बच्चन जी हैं वो जीवन को क्या कहते हैं, जीवन को एक तरह का मधु कलश कहते हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मधु कलश। अगर हम मधुशाला की बात करें तो उसने हरिवंश राय बच्चन जी ने मधुशाला दुनिया को कहा है, ठीक है। और कल्पना साकी और कविता को एक प्याला कहा है। तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर हो जाएगा, जीवन को उन्होंने मधु कलश कहा है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न है, कौन सा अनुवाद हरिवंश राय बच्चन का है? तो आपको बताना है कि इनमें से जो हरिवंश राय बच्चन जी का अनुवाद कौन सा है। तो यहाँ पर जो मैकबेथ आएगा, यहाँ पर जनगीता, हैमलेट, ये तीनों के तीनों ही उनके अनुवाद हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, मतलब कि उपरोक्त सभी, ठीक है। अगला प्रश्न है, आलोक धन्वा की पहली कविता कौन सी है? तो आपको इनकी पहली कविता बतानी है। तो इनकी जो पहला पहली कविता है उसका नाम है जनता का आदमी। जनता का आदमी उनकी पहली कविता थी जो कि बाम पत्रिका में प्रकाशित हुई, ठीक है। कब हुई? उन्नीस सौ बहत्तर में। कब हुई? उन्नीस सौ बहत्तर में। अच्छे से ध्यान रखना है। जनता का आदमी आलोक धन्वा की पहली कविता है, बाम पत्रिका में प्रकाशित हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। अगला प्रश्न है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, Hindi का वायरन किसे कहा जाता है? तो Hindi का वायरन कहा जाता है हरिवंश राय बच्चन जी को। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
कि हरिवंश राय बच्चन जी को Hindi का वायरन कहा जाता है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी कवि विशेषता कुंवर नारायण की नहीं है? उनके जीवन परिचय में अच्छे से दी हुई हैं, तो NCERT से हमारा सिलेबस है तो कुछ भी पूछा जा सकता है, आपको अंदर तक पढ़ना है, ध्यान होना चाहिए कि कौन सी बात किसके लिए प्रयोग की गई है। तो कुंवर नारायण की जो कविता है उनकी विशेषता कौन सी नहीं है, यहाँ आपको बताना है। सबसे पहले भाषा और विषय की विविधता, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो है अखबारी सतहीपन, ठीक है। तीसरा जो ऑप्शन है यथार्थ का खुरदरापन। चौथा ऑप्शन है संयम, यहाँ पर कॉमा होनी चाहिए, परिष्कार और साफ सुथरापन। तो जो तीन विशेषताएं हैं इनकी कविता की हैं वो कौन कौन सी हैं? भाषा और विषय की विविधता इनकी कविता की विशेषता है, ठीक है। नेक्स्ट है यथार्थ का खुरदरापन भी इनकी कविता की विशेषता है। संयम, परिष्कार और साफ सुथरापन भी इनकी विशेषता है। जो विशेषता नहीं है वो है अखबारी सतहीपन, ठीक है। अगर और पूछा जाए तो यथार्थ का उलझाव, व्यर्थ का उलझाव, ध्यान रखना है, एक व्यर्थ का उलझाव, उलझाव इनकी विशेषता नहीं है, कमी बताई गई है। और वैचारिक धुंध इस प्रकार से दिया हुआ है कि अखबारी सतहीपन, व्यर्थ का उलझाव और वैचारिक धुंध इनकी कविता की विशेषता नहीं है। तो आपने ध्यान रखना है कौन कौन सी विशेषताएं हैं। यहाँ ऑप्शन नंबर दो हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बात सीधी थी पर कविता, बात सीधी थी पर कविता किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो ये कविता का नाम है बात सीधी थी पर, तो ये इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, कोई दूसरा नहीं। तो यह ये कहाँ पर संकलित है? कोई दूसरा नहीं काव्य संग्रह में ये संकलित है। अगर हम बात करें इन दिनों, इनकी दो कविताएं लगी हुई हैं इस पुस्तक में, ठीक है, आरोह भाग दो में। तो कविता के बहाने जो है, कविता के बहाने जो कविता है वो इन दिनों काव्य संग्रह में संकलित है, ठीक है। अगर हम आत्मजयी की बात करें तो ये एक प्रबंध काव्य है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि ये एक प्रबंध काव्य है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कुंवर नारायण जी कौन से सप्तक से संबंधित हैं? तो सभी बच्चों को पता होगा कि तीसरे सप्तक उन्नीस सौ उनसठ से ये संबंधित हैं, ठीक है। हम यहाँ पर हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन।
अगला प्रश्न है बच्चों, साहित्य अकादमी पुरस्कारों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। ऐसे प्रश्न एग्जाम में बन सकते हैं तो ध्यान रखना है, ठीक है। सबसे पहले है रघुवीर सहाय जी, इनको साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला था, लोग भूल गए पर मिला। कब मिला? उन्नीस सौ चौरासी में मिला। डेट भी आपको याद रखनी है, सन भी याद रखना है, ठीक है। हरिवंश राय बच्चन जी को दो चट्टानों पर मिला, 1968 में मिला। कुंवर नारायण जी को कोई दूसरा नहीं पर ही मिला है, 1995 में मिला। जो कवि हमारी बुक में दिए हुए हैं, हमारे सिलेबस में दिए हुए हैं, उनको आपको ध्यान में रखना ही रखना है, उनसे जुड़ी काफ़ी बातें आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। आगे है शिव मंगल सिंह सुमन को तमस पर मिला। तो यहाँ पर जो सुमेलित नहीं है वो पूछा है, तो यहाँ पर यही सुमेलित नहीं है क्योंकि शिव मंगल सुमन सिंह सुमन को तमस पर नहीं मिला, तमस रचना ही इनकी नहीं है, ये भीषण साहनी की रचना है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा शिव मंगल सिंह सुमन वाला ऑप्शन, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार। ये हमारी क्वेश्चन आंसर की पहली आ, क्लास है। अगर आप लोग सपोर्ट करोगे, पढ़ोगे, वीडियो देखोगे तो आपको हर रोज़ क्लास मिलती रहेगी, इस प्रकार से बहुत सारी प्रैक्टिस हो जाएगी। लेकिन जब आप देखते ही नहीं हो तो फिर अगली क्लास बनाने का मन नहीं होता। तो जो भी बच्चा HPSC के लिए इस चैनल से जुड़ा है तो कृपया वीडियो को ज़रूर देखना और अपने फीडबैक देना, तभी आपको नेक्स्ट क्लास मिल जाएगी। संडे को करीब पचास क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो मोस्ट इम्पोर्टेंट होंगे, ठीक है। इसके साथ ही व्याकरण की प्रैक्टिस भी करेंगे, ताकि क्योंकि मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से सौ में से चालीस प्रश्न आपको व्याकरण से मिल ही सकते हैं, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। भीमराव, अगला प्रश्न है, भीमराव अंबेडकर ने किस पत्रिका का नाम बदलकर प्रबुद्ध भारत कर दिया? तो आपने बताना है कि उनकी पहले तो ये सारी की सारी पत्रिकाएं, इसका मतलब है उनकी हैं, जनता है, समता है, मूक नायक है, बहिष्कृत भारत है, ठीक है। तो ये यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि उन्होंने कौन सी पत्रिका का नाम बदला था, तो यो उनकी जनता पत्रिका थी ना, जनता, इनका उन्होंने नाम बदला था। कब बदला था? 1956 में बदल के प्रबुद्ध भारत कर दिया था। इस बात का आपको अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि भीमराव अंबेडकर जी की दो रचनाएं हमारे सिलेबस में हैं, तो उनसे जुड़ी ये महत्वपूर्ण बात है, ठीक है।
आगे है कौन से कवि का नाम सही सुमेलित नहीं है? तो जो निक नेम है कवियों के वो पूछे जाते हैं कि कौन सा कवि किस नाम से प्रचलित था, तो इस बात का ध्यान रखना है, आपने सभी नाम अच्छे से याद कर लेने हैं। सबसे पहले है भयानक खबरों का कवि गजानन माधव मुक्तिबोध को ही कहा जाता है। कुट्टी चाटन मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आगे के लिए प्रयोग हुआ है ये शब्द। धरती का धन फणीश्वर नाथ रेणु को कहा जाता है। मूड्स के कवि शमशेर बहादुर, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर चार है वो सुमेलित नहीं है, क्योंकि जो मूड्स के कवि हैं वो भवानी प्रसाद हैं। कौन है? भवानी प्रसाद, अच्छे से याद रखना है, भवानी प्रसाद को कहा जाता है मूड्स के कवि, ठीक है, प्रसाद को कहा जाता है। और इनको बातों के कवि कहा जाता है, कवियों के कवि कहा जाता है, तो ये चीज़ें आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है जो हुआ होगा तथा समहाउ इम्प्रॉपर, इस किस कहानी के ये बीज वाक्य हैं? ये प्रश्न तो सभी को आता होगा, जो हुआ होगा तथा समहाउ इम्प्रॉपर, तो ये कौन सी कहानी से जुड़े शब्द हैं, बीज वाक्य कह सकते हैं। तो ये सिल्वर बेडिंग से जुड़े शब्द हैं, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सिल्वर बेडिंग। आगे है जी आत्मकथात्मक उपन्यास जूझ, यहाँ पर नाम मिस हो गया है, जूझ ध्यान रखना है। जूझ आनंद यादव का जूझ आत्मकथात्मक उपन्यास जूझ के लेखक आनंद यादव का संबंध किस भाषा से है? तो इन्होंने किस भाषा में लिखा, ठीक है, तो आत्मकथात्मक जो उपन्यास जूझ था उसी का कुछ अंश यहाँ पर लिया गया है। तो इनसे कौन सी भाषा से संबंधित था ये? मराठी भाषा। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपने आंसर देना है। धर्म पोषित थी, समाज पोषित थी, राज पोषित थी या फिर सरकार पोषित थी। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा समाज पोषित थी ये सभ्यता, ध्यान रखना है इस बात का। अतीत में दबे पाम से ये के बारे में बात हो रही है, जो अतीत में दबे पाम रचना है, ठीक है, वो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में ही है सारी, और ये समाज पोषित सभ्यता थी। अगला प्रश्न है जी the diary of young girl कब प्रकाशित हुई? तो ये कब प्रकाशित हुई इस बात का आपको आंसर करना है। ये उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुई, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है, ये कुछ साहित्य के क्वेश्चन है क्योंकि साहित्य हमारे सिलेबस में है HPSC में, ठीक है। तो साहित्य के अगर चार पांच मतलब के शब्दों में उन्होंने लिख दिया है तो इसका मतलब पूरे साहित्य से ही है, आपको इसको तैयार करना ही पड़ेगा, ठीक है।
यहाँ पर प्रश्न है, रेनेसां या नवजा नवजागरण कह सकते हैं, पुनर्जागरण कह सकते हैं, शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? क्वेश्चन है, रेनेसां शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो किसने किया? ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर होएगा, मिशे सेठ ने। किसने? मिशे सेठ ने इसका प्रयोग किया था। ध्यान रखना है, कई बच्चे गारसा तासी भी लगा सकते हैं, जॉर्ज ग्रियर्सन भी लगा सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि इसका जो सही आंसर हो जाएगा मिशे सेठ हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने फूलों का गुच्छा कविता किस भाषा में लिखी? तो फूलों का जो गुच्छा कविता थी वो किस भाषा में लिखी गई? ठीक है, इसका आंसर होगा खड़ी बोली। आंसर हो जाएगा खड़ी बोली में ये लिखी गई है कविता। नेक्स्ट प्रश्न है, यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है। मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, यह तो नागार्जुन साहित्य का मैनिफेस्टो है, यह नागार्जुन ने अपनी किस कविता के लिए शब्द लिखे हैं, प्रयोग किए हैं? तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा प्रतिहिंसा की स्थायी, प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आपने ध्यान रखना है कि ये सारे के सारी जो काव्य संग्रह या कविताएं कह सकते हैं इनकी हैं। खिचड़ी पर्व देखा हमने, ये NCERT में इसका जिक्र नहीं हुआ है। सतरंगों सतरंगे पंखों वाली, हजार हजार बाहों वाली, इसका हमने पढ़ा है इनको, NCERT में ये नाम दिए हुए हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा, नागार्जुन ने साहित्य का मैनिफेस्टो कहा, किसे कहा है? नागार्जुन के साहित्य का, तो प्रतिहिंसा ही स्थायी भाव है कविता। ऑप्शन नंबर चार हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बालेंदु उपनाम से कविता करने वाले कवि कौन से हैं? तो इनमें से आपको बताना है कि जो बालेंदु उपनाम था वो किस कवि का था। ऐसे प्रश्न बन जाएंगे एग्जाम में, तो देख लेना आप। ठीक है, ये नाम था केदारनाथ अग्रवाल का। किसका नाम था? ये केदारनाथ अग्रवाल का नाम था। इस उपनाम से ये कविता करते थे। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। तो ये थे हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन। ये आपके रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है कि आप कितना वीडियो को देखते हैं, लाइक शेयर करते हैं। ठीक है, तो संडे को मैं फिफ्टी क्वेश्चन बनाने की कोशिश करूँगी अगर आपका रिस्पॉन्स पॉजिटिव रहा तो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपनी फीडबैक ज़रूर देना। ठीक है, धन्यवाद।